ओम शांती आज 24 जून 2023 को हम मातेश्वरी जगदंबा मा के स्मृति दिवस पर मातेश्वरी जी के अनमोल मधूर महावाक्य सुनेंगे और ये मधूर महावाक्य जगदंबा मा ने 21 जून 1961 को सुनाए थे ऐसा मैसूस होता है कि मीठी मा की मदूर लोरी हम सुन रहे हैं मम्मा ने समय के साथ साथ बच्चों को साउधान किया है कि माया अपना अंतीम दाओं किस तरह से चले गए और कैसे कैसी परिक्षाएं बच्चों के सामने ले आएगे और बच्चे अगर परिपक्वन नहीं रहे तो बाप में भी संशे बुद्धी बना देंगी तो मीठी मा ने हम बच्चों को साउधान किया है कि बच्चे अने प्रकार की परिक्षाएं आएंगी लेकिन कभी भी संशे बुद्धी नहीं बनना है माया के हर परिक्षा को पार करने के हिम्मत और धैरता रखते हुए पार करना है तो सुनते हैं आज के मीठी मा की मदुर लोड़ी चदंबा मा के स्मृति दिवस पर प्रातह क्लास में सुनाने के लिए अनमोल महावाट्य विश्य चुना है मम्मा ने माया के अनेग प्रकार के विज्णू से पार होना है तो चेकिंग पावर से अपने आप को साउधान रखो संभल कर चलो अभी चारो और माया का जोर है क्योंकि उसका राज्य है और पिछाडी के समय उसमें जितनी भी ताकत है माया में जितनी भी ताकत है वह अभी अपनी पूरी ताकत लगाएगी इसलिए जितना आगे बढ़ते जाएंगे उतना माया भी फोर्स देकर लड़ेगी पहले तो माया का पता ही नहीं था माया के वश में थे अभी पता चला है तो हमसे ही लड़ेगी माया का पता चला है जैसे जैसे साउधान होते जाएंगे तो माया हमसे ही लड़ेगी दुश्मन बनेगी प्यार भी करेगी तो अंदर दुश्मनी रख करके करेगी बहुत गहरी बात मम्मा ने कही कि माया उपर से प्यार का स्वरुख दिखाएगी लेकिन अंदर में दुश्मनी रख करके करेगी जबकि जानते हो कि माया हमारी दुश्मन है तो किसम किसम की सभी बाते सामने आएगी कोई बंधन नहीं है फिर भी मन के फाल्तू विकल्प तंग करेंगे किस किस रूप से माया आ सकती है उसका वर्णन ममा ने किया है कि कोई बंधन नहीं है फिर भी मन के फाल्तू विकल्प तंग करेंगे पहले शरीर में कभी रोग नहीं हुआ होगा अभी वह भी होगा कहेंगे इतना समय तो हम कभी बीमार नहीं पड़े अभी बीमार पड़ गए है धन के भी कमी पड़ेगी बिजनेस में घाटा पड़ जाएगा ऐसे और भी कहीं बाते होगी दोस दुश्मन बन जाएंगे मित्र संबंधी नहीं पूछेंगे कई ऐसी उलट उलट बाते आ सकती है और आएगी क्योंकि अभी अपना पिछला हिसाब सब चुक्तु होना है अभी ये सब जो रावन का खाता था उसको हम खतम कर रहे हैं देह सहित देह के सर्व संबंधों से अपनी बुद्धी हटाते हैं तो फिर वह सामना भी होगा इतर संबंधी भी सामना करेंगे इसलिए ऐसी ऐसी बातों में संभलना है कई तो सोचते हैं क्या सोचते हैं भगवान के बने तो और ही मुसीबते आ गई जब मैं परमात्मा का बना हूं तो उसका ही सहारा लिया है कई सोचते हैं बच्चे कि जब मैं परमात्मा का बना हूं एक उसका ही सहारा लिया है तो मेरा सब अच्छा हो जाना चाहिए परन्तु ऐसा नहीं है कई ऐसे ख्याल करते हैं कि हमारे पास कोई तकलिफ नहीं आनी चाहिए परन्तु परिक्षाएं जरूर होगी ममा कहे यह नहीं कि भगवान के बने मना कोई परिक्षा नहीं आएगी परिक्षाएं जरूर होगी तरह तरह की बहुत बाते आएगी तो ऐसा ख्याल नहीं करना कि शायद मुझे भगवान ही नहीं मिला है यह भगवान है या नहीं पता नहीं, हम कहीं उल्टे रास्ते पर तो नहीं है, जो भगवान नाराज हुआ है, ऐसे कई संकल्प आएंगे, संशय के भी कई संकल्प आएंगे, ऐसे ऐसे वीगनों के कारण कई तूट जाते हैं, कोई मुसीबत आई, बात आई, तो समझते हैं, शायद यह भगवान ही न ही है, पता नहीं क्या है, इसलिए इन सब बातों से बिचारे डर करके, किसी ने कुछ कह दिया, वा डरवा दिया, तो तूट पड़ते हैं, लेकिन यह सब तो होता आया है, शुरू से ही ऐसा होता आया है, यह भी बाप बतला देते हैं, कि इन सब का मूल कारण है, दे अभीमान, दे अभीमान के कारण, कहा काम की गोली, कहा क्रोध की, कहा लोब की, कहा मोह की, कहा फिर अनेक प्रकार के संशय की गोली लग जाती है, ऐसी बाते लाकर ही माया हटाने की कोशिश करेगी, यह सब माया के पास सही मार्क से हटाने के अस्त्र सस्त्र है, बुद्धी में उल्टी उल्टी बाते ले आना, उल्टी बुद्धी बनाना, यह तो माया का काम है, इसमें ही तो अपने को संभलना है, इसमें ही अपनी हिम्मत रखनी है, इसके लिए बाप कहते हैं, मेरे से बुद्धी योग रखो, तो तेरी बुद्धी उल्टी न वने, जट से उसको चेक कर सको, स्वयम को चेक करने की भी पावर चाहिए, तो चेकिंग पावर से अपने को साउधान रखो, और फिर उसी साउधानी से अपने को पार करो, यही माया के अनेक प्रकार के विग्न है, इन ही से पार होना है, यही माया के विग्नों से पार होना है, बाकि ऐसे नहीं है कि अभी हमारा सब कुछ ठीक हो जाए नहीं, अभी तो पार होना है अभी जो हमारा ये जन्म है, इसमें तो हमको बदलना है इसी में महनत की आवश्यक्ता है सब कुछ अभी आराम से मिल जाए तो फिर हम तो समझेंगे यहां ही वैंकुंट है, यहां ही स्वर्ग है, फिर तो स्वर्ग को भी याद करना भूल जाएंगे इसी लिए बाप कहते हैं, यह थोड़ी अंदर की महनत है, इसमें बाहर से कुछ नहीं करना पड़ता है यह यह विगन आते हैं, ऐसी ऐसी बाते आएगी, इन साब बातों में अपना निश्चे अटल रख करके अपना पुर्शार्थ करना है साउधान रहना है, पर दूसरों को भी साउधान किया जाता है कि गिरने वाले इस तरह से फिसलते हैं, तो अपने को फिसलने से बचाना है चलते चलते, कोई काम विकार के कारण फिसले, कोई क्रोध के कारण फिसले, कोई फिर मत भेद में आकर के फिसले यहां से ही गिरते हैं तो अभी गिरने से संबलना है मन में अनेक प्रकार के संकल्प विकल्प आएंगे इन साब बातों को यथार्थ रिती से समझना है कि यह भी सब बहुत जन्मों का उल्टा खाता जो बना हुआ है वो अभी एक ही जन्म में चुकाना है इसी लिए यह सब बाते आएंगे इस एक ही जन्म में हम बहुत जन्मों का खाता चुकाने का पुर्शार्थ करते हैं बहुत जन्मों के कर्जदार अगर अभी नहीं आएंगे तो कब आएंगे क्योंकि हम जनम जनम उनके थे अनेक जन्मों का खाता स्टॉक होता आया है कभी किसी जन्म में थोड़ा-थोड़ा चुकाया भी होगा फिर भी जो कुछ बचा हुआ है इसी एक जन्म में पूरा हिसाब किताब चुकाना है माया भी देखती है कि अगर अभी ये पूरा कर्जा नहीं चुकाएंगे तो फिर कब चुकाएंगे इसलिए वो घेराव करेगी न कई जन्म के कर्जदार निकल पड़ेंगे समझ में आएगा कि हमने अभी तो ऐसा कुछ किया ही नहीं है फिर ये हमारा ऐसा दुश्मन क्यों बना ये बात ऐसी क्यों आई ये रोग क्यों आया ये बात क्यों हुई ऐसे अनेक सवाल मन में आएगे परन्तु नहीं ये सब प्रकार की परिक्षाएं अभी ही आएगे अभी इन ही बातों से अपने को संभलना समझना ये ही तो नौलेज है ममा कहें कि समझ रखना ये ही तो नौलेज है ज्यान तो इसी का नाम है करम की गती क्या है ये सब आप विस्तार से समझाते हैं करम का हिसाब कैसे बनता है कैसे बिगड़ता है कैसे सवरता है और सवर करके फिर क्या बनते हो यह सभी बाते बाप ही बैठ करके समझाते हैं क्योंकि हमारे सारे कर्म की नौलेज बाप के पास है हमारे किन कर्मों से दुरगती हुई है उससे कैसे छुटे कैसे हमारी गती फिर सदगती होगी इस पूरी नौलेज के गती का चक्र बाप ने समझाया है जिसके पास पूरा ज्ञान है वो कभी हीलेगा नहीं अगर नौलेज की कमी है तो फिर हीलेगा उसके पाउं धीले पड़ेंगे फिर क्या होगा? फिर आश्चरेवत पश्चनती, सुननती, कथनती, भागलती ज्यान सुनने वाले, दूसरों को सुनाने वाले, साक्षात्कार करने वाले जिनोंने आरंभ में साक्षात्कार भी किये हैं सब तरह के तूट पड़ते हैं यह सबी होता आया है इसलिए इनी सब बातों में सम्मलने के लिए यह साउधानी दी जाती है अपने पाउं कैसे मजबूत रखना है ऐसे विगनों के समय अपने पाउं कैसे मजबूत रखना है उसी मजबूती के लिए बाप किसम किसम से समझाते हैं क्योंकि अभी मजबूत पाउं रख करके बाप से पूरा-पूरा अधिकार पाना है तो अधिकार पाने वालों को यह बतलाते हैं कि इन्हों को कितना हिम्मत और भरोसे से बल से काम लेना है यह विग्नों को पार करने के लिए और अधिकार पाने के लिए कितना हिम्मत भरोसे बल से काम लेना है हम भी warriors है ना, अपनी रुहानी लड़ाई, कोई हाथ पाउं से नहीं है, परन्तु गुप्त है हमारी अंदर की युद्ध है, और युद्ध करके उसमें हमें जीत प्राप्त करने है लक्ष यही है, जीत प्राप्त करने, विकारों से गुप्त लड़ाई है, बाप भी गुप्त बैठ करके बच्चों में अभी सब बल भर रहा है साउधान कर रहा है, कि बच्चे साउधान वो रहना, यह माया का पिछाड़ी का फोर्स तुम्हारे पास आएगा, परन्तु तुम इन सब बातों में खिलनाने इन बातों को समझ करके अपने पुरुशार्थ को बहुत हिम्मत से और धायनाओं के साथ चलाना है पुरुशार्थ को कैसे आगे बढ़ाना है, हिम्मत से और धायनाओं के साथ चलाना है उसमें अपना उल्लास उमंग रखते हुए, उसे नशे और खुशी से आगे बढ़ने का पुरुशार्थ करते रहना है इसमें कोई दुख और अशान्ती की बात ही नहीं है अभी लाचारी वाला पुरुशार्थ नहीं करना है कई ऐसे चलते हैं जैसे दूसरों पर महरबानी करते हैं महरबानी तो अपने उपर करनी है जो अपने लिए समझ करके पुरुशार्थ करते हैं उन्हों का पुरुशा ठीक रहेगा हम अपने लिए करते हैं और किसी के लिए नहीं करते हैं अगर बिगाडते हैं तो भी अपना बिगाडते हैं सुधारते हैं तो भी अपना सुधारते हैं तो हर एक को अपने उपर एटेंशन देना है, दूसरों को नहीं देखना है, इसने ऐसा किया, उसने ऐसा किया, भाव, स्वभाव की बाते भी इसमें बहुत आती है, बाहर के लोगों का सुनना करना सहज है, क्योंकि समझते हैं, वह तो अज्ञानी है न, इसलिए कोई बाहरवाल आकर कुछ बोल के जाए, तो उसको हम ख्षमावई कर सकते हैं, और समझ सकते हैं कि अरे, इसमें तो ज्ञान है यह नहीं, यह तो अज्ञानी है, लेकिन ब्राम्मन परिवार में कोई ने कुछ कह दिया, तो कहेंगे, यहां भी वही चलता है, तुरन संशे आने लगता है, है न, तो ब्राम्मन परिवार में कोई ने कुछ कहा, किया, तो कहेंगे, यहां भी वही चलता है, यहां आपस में कुछ होता है, तो वह बात बहुत बड़ी लगती है, परन्तु नहीं, यही तो माया है, अभी संपूर्ण थोड़ी बने हैं, पर उनके हिसाब तो 84 जन्मों का है, तो यहां तो ज़्यादा आएंगे ही बाते, तो इसलिए मम्मा कहें, यही तो माया है, इधर भी माया किसी न किसी रूप में गुसेगी न? कहेंगी, देखे, इसने मुझे छोड़कर इन्हे साथी बनाया है, तो उन साथियों में भी इसको टकर खिलाएं, परन्तु हमें तो यह नौलेज है, यह जो हिसाब किताब की टकर है, यह पिछली है, इसलिए ऐसे नहीं कहो कि अरे, भगवान के बच्चे होकर यह क्या कर रहे हैं, इसमें हिलना नहीं, क्योंकि अभी ग्यान है, कि यह भी इनके साथ कुछ हिसाब किताब है, उसे योग और ग्यान से काटना है, ऐसे नहीं टकर खा करके काटना है, नहीं, वह तो हमारा विकर्म बन जाएगा, हमने भी टकर खाना शुरू किया, सुचा कि ऐसे जुक्तु करते हैं, तो मम्मा कहें और ही हमारा विकर्म बन जाएगा, उसमें संबलना है, परन्तु कई संशे में आ जाते हैं, कि देखो, यह ज्यान में आ करके भी क्या कर रहे हैं, तो कोई भी हिसाब किताब में टकर खाना अज्यान है, अभी यह अज्यान निकल जाना चाहिए, यह सब बाते समझाई जा रही हैं, क्योंकि अभी ऐसी ऐसी बाते हो रही हैं, तो इनी सब बातों में साउधान किया जाता है, कही इन बातों के कारण बाप से जो तकदीर लेनी है, वह तकदीर लेना गूलना जाए, बेहत बाप से बेहत का वर्षा लेना ही छोड़ दे, इसलिए बाप समझाते हैं, बच्चे, भले आपस में कुछ है भी, लेकिन आलवेज सी फादर, आलवेज सी फादर, बाप को ही देखो, बाप से जो वर्षा लेना है, उससे ही मतलब है ना, जिससे मतलब है उसको पकड़ करके रखो, तक्कर आपस में खाते हो, और छोड़ देते हैं बाप को, मुम्मा कहे, तक्कर आपस में खाते हो, और छोड़ देते हो बाप को, इसमें तुम्हारा ही नुकसान है, तेरा वर्षा चला जाएगा, ऐसा महा मुर्ख नहीं बनना है, नुकसान किसको है? हमें यह है इसमें सावधान रहकर स्वयम को संभालना है ऐसे नहीं, यहां गेट के अंदर आए तो सेफ हो गए, नहीं सेफटी तो अपनी स्वयम करनी है अगर कोई भी धार्णा में कमी है तो फिर माया इधर भी गुश जाएगी इधर भी गुश आएगी, इधर भी टकर खिलाएगी कोई के भाव से, कोई के स्वभाव से फिर बाप पढ़ाता है, यह भूल जाएगा ऐसे टकर चकर की बातों में गिर पढ़ेंगे इसलिए सावधान एक को गिरता हुआ देखेंगे तो दूसरे को सावधान करेंगे न कि देखना, यहां फिसलन है संभलना, सावधान रहना यही तो अपना धर्म है किसी को सावधान करना, यही तो अपना धर्म है कहां से कौन-कौन, कैसे फिसलते या खिसकते है वह आप लोगों के ध्यान में इन एडवांस दिया जाता है आप चल रहे हो तो खबरदारी से चलना बाप से पूरा वर्सा पाना है तो फिर पूरा पाउं द्रिड़ता से रखना परमात्मा के ज्यान की यह मन्जिल बहुत हुची है यही जो बाते आती है इन से पार होना और अपना पूरा अधिकार प्राक्त करना तो इन सभी बातों में अपने को संभालना है चाहे पुराने हैं या नए हैं या बाते सब के लिए हैं नए पुराने सब के उपर माया की नजर है अभी हम कोई माया प्रूफ नहीं हो गया है अगर आत्मा कम्प्लीट हो गय तो शरीर भी कम्प्लीट होना चाहिए परन्तु नहीं, अभी इनकम्प्लीट शरीर में बैठे है तो इसका मतलब कि आत्मा कुछ इनकम्प्लीट है पुरा संपूर्ण नहीं बने है लेकिन घड़ी-घड़ी माया की अंगूरी नहीं खाने है इससे चोट लगती है फिर वह रजिस्टर अच्छा नहीं रहेगा नाम तो खराब होगा न माया बहुत युप्ती बास होके गिराती है यही तो हमारी माया से लड़ाई है बाकि कौरो पांडव की कोई युद्ध नहीं हुई है यह तो पांडवों ने माया से युद्ध की है अभी हमें क्या करना है? अभी ममा कहे अभी हमें क्या करना है? अपने को माया से सेफ करते चलो दूसरा अपना तन मंधन फिक्स डिपोजिट अल्माइटी बैंक में रख़़़़़़़ इसे इन्शोर करके अपने स्रेश्ट कर्म से अपना भविश्य उंच बनाते चलो जो करेगा सो पाएगा डाइरेक्शन तो सबके लिए एक जैसे हैं लेकिन जो भी करेगा वो अपना बनाएगा बाप से सभी को अपना संबंद पूरा रखना है इसमें दूसरों को नहीं देखना है यह सब धानाएं अपने को समझाने के लिए हैं क्या रॉंग है क्या राइट है वो दूसरों को समझाना माना अपने को समझाना दूसरों को जब समझाते हैं, तो वास्तों में अपने को समझाते हैं, इसलिए बाबा भी कहते हैं, दूसरों को खबरदार करेंगे, तो खुद भी खबरदार रहेंगे, तो सभी ऐसी तेज रफतार से चल रहे होना, अच्छा, बाकी सारे दिन की दिनचरिया का, बाबा की य लेकिन लोग लालच बहुत नहीं रखना है अपने पेट की आजीवी का जितना काम चलाना है बाकी जो टाइम है बुद्धी बल से बाकी टाइम पर ममा कहे बुद्धी बल से तन मन धन इश्वरिय कारिय में लगाने से फाइदा ही फाइदा है क्योंकि उससे अभी जमा होगा तो बाप कहते बच्चे अभी अपना जमा करो जिससे तुमको सौ गुना हजार गुना हो करके मिले अच्छा ममा कहे मीठे मीठे बहुत सपूत बच्चो प्रती और ऐसे अच्छी तरसे जो साउधान रह करके चल रहे हैं ऐसे बच्चो प्रती बाप दादा और मा का याद प्यार और पुट मौने आज का बाप दादा का मदुर वर्दान हम बच्चो के प्रती है बिंदू रूप बाप की याद से हर सेकंड कमाई जमा करने वाले पदमा पदम पती भव बिंदू रूप बाप की याद से हर सेकंड कमाई जमा करने वाले पदमा पती भव आप बच्चे, एक एक सेकंड में, पद्मों से भी जादा कमाई जमा कर सकते हैं जैसे एक के आगे एक बिंदी लगाओ तो दस हो जाता है, फिर एक बिंदी लगाओ तो सौ हो जाता है ऐसे एक सेकंड बिंदू रूप बाबा को याद को, सेकंड बीता और बिंदी लग गए, इतनी बड़ी कमाई जमा करने वाले, आप बच्चे अभी पदमा पदम पती बनते हो, जो फिर अनेक जन्मों तक हाते रखे, मम्मा कहे इतना जमा कर लेते हो अबी, जो फिर अनेक जन्मों तक इसी खाते से खाते रहें, ऐसी कमाई करने वाले बच्चों पर बाब को भी नाज है, आज का स्लोगन है बिगड़े हुए कार्य को, बिगड़े हुए संसकारों को, बिगड़े हुए मूर को शुब भावना से ठीक कर देना यही स्रेश्ट सीवा है बिगड़े हुए कार्य को, बिगड़े हुए संसकारों को, बिगड़े हुए मूर को शुब भावना से ठीक कर देना यही स्रेश्ट सीवा है अच्छा, ओम शानती